आप देख रहे हैं उत्राखंट का नमबर वन डिजिटल चैनल उत्राखंट खबर आज हम बात करने वाले हैं धहरादून के मशूर कैफे कृष्णा कैफे कुल लड़ जाए के बारे में यह कैफे महिशंदर शर्मा का है इन्होंने कैफे लॉगडान के दौरान खोला था बाचित के दौरान महिशंदर शर्मा ने बताए कि कैफे में जो भी बनता है उसमें किसी भी प्रकार की कोई मिलावटी नहीं की जाती और इस कैफे में आसपास के लोग, कॉलिज के विध्यारती, टीचर्स आते रहते हैं इस कैफे की खाने की बात की जाए तो यहाँ पर आपको अलग-अलग प्रकार के शेक, चॉकलेट शेक, केट-कैट और अलग-अलग प्रकार के सैंविच खाने को भी मिलेंगे यहाँ पर अगर चाय की बात की जाए तो यहाँ पर आपको चाय के विभिन प्रकार के मसालेदार चाय, नॉर्मल चाय, अद्रग चाय, भी मिलेंगे मुझे बहुत अच्छे मिला, मिरे सब बच्चे आपना कुछ भी बनाता हूँ, उसे पूरे मन से, पूरी तरह में सosaurus he를 बनाते हैं यहाँ जो में किसी तरह की कोई हमलब परवाइँ करते हमारा याय च्छाप बहुत अच्छा है, सब पर बरा अच्छे से हमार बहुत तादा है सेंड़ विकता है सैंड़ीच हमारे बहुत है ours अच्य प्राइस हमारे होगती आज हम कोशिस करते दोना की जाती है बिल्कुल हमें तरह सब आप है और होग मैं ऑर सबितिक tweede यहां करेंगे वह комна जाए हुआ जैन संविश लॉक्ति नाम अनौन मतर सबकरों करते हैं जैन संए항 सब्ने Smith दभूरत मेंन है सब बच्चे यहां पर fully satisfied हैं मैं दिन में डेली कम से कम तीन से चार बार यहां आ जाता हूं कभी चाय पीने कभी सैंड़ीच खाने लेक्चर के बीच में जब भी ब्रेक होता है डी आई टी से भी आई एमस के बच्चे और आते जाते टूरिस्ट भी यहां का environment देखे इन्फवेंस होते हैं और बहुत जादा यहां रुपते हैं सब यहां पर enjoy करते हैं moment spend करते हैं और एक दूसरे के साथ हम दोस्तों भी बैठते हैं यहां पर यहां पर हम अपनी birthday parties भी गर देते हैं पार्टी पार्टी जो होती है एक दूसरे की और्गनाइज कर देते हैं तो हम यहां से पूरे सैटिस्फाई हैं इस जगह से और अंकल जी के विहवार से बहुत सम्तुष्ट है